अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, अब हम करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 4.4 और मैं समझता हूँ बड़ी ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है एक्सरसाइज, क्योंकि आपने बचपन से जब से अलजबरा आपने पढ़ना शुरू किया उस वक्त से लेकर अब तक आपने अल्जब्रिक एडिशन पढ़ा, सब्ट्रैक्शन पढ़ा, डिवीजन पढ़ा, मल्टीप्लिकेशन पढ़ा और आप जानते हैं Mathematics में यही चार फंडामेंटल ऑपरेशन हैं, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन के अलावा और कुछ नहीं है। अगर आपके ये चारों ऑपरेशन स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं आपके लिए किसी भी लेवल की maths बहुत आसान हो जाती है। यही वजह है कि ये एक्सरसाइज में हम बिल्कुल basic addition, subtraction, multiplication और डिवीजन सीखेंगे, तो बहुत अच्छे अंदाज से और ध्यान से आपने इस एक्सरसाइज को समझना भी उसकी प्रैक्टिस भी करनी है। तो सबसे पहला सवाल है ऐड का, इसमें तीन पार्ट्स हैं, हमने यहाँ पर सेकंड पार्ट लिया है, यकीनन पहला और थर्ड पार्ट आपने खुद करना है अपने रजिस्टर्स में और सेकंड पार्ट भी करना है ऑब्वियसली। तो ऐड करने का मतलब है सबसे पहले आप ये देख सकते हैं कि टोटल तीन एक्सप्रेशन हमें दी गई हैं। ये फर्स्ट एक्सप्रेशन है, ये सेकंड एक्सप्रेशन है और ये थर्ड एक्सप्रेशन है। ऐड करने का मतलब सबसे पहले ये कि आप इन तीनों एक्सप्रेशंस को एक साथ एक जान करके लिख दें, यानी कि इन तीनों एक्सप्रेशंस को एक एक्सप्रेशन बना दें। और ऐड करने का मतलब है जो टर्म जिस साइन में है आप उस टर्म को उसी साइन में लिखेंगे। तो यहां पर four x square as it is plus three y square minus six x plus four y minus two, two x के पहले कोई साइन नहीं मतलब प्लस है, तो आगे प्लस टू एक्स आ गया, फिर माइनस वाई स्क्वायर आ गया, फिर प्लस थ्री एक्स स्क्वायर आ गया, माइनस फोर वाई आ गया as it is, plus three आ गया, और यहाँ पर सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस में तो हमने भी यहाँ माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर लिख दिया, फिर माइनस टू वाई स्क्वायर लिख दिया और माइनस वन लिख दिया। अब क्योंकि हमें ऐड सब्ट्रैक्ट करना है और आप जानते हैं अलजबरा में एडिशन सब्ट्रैक्शन सेम टर्म्स में होता है, यानी कि एक्स स्क्वायर किस टर्म से ऐड या सब्ट्रैक्ट हो सकता है, जिधर एक्स स्क्वायर है बस उसी से। तो सबसे पहले अब हम सारे एक्स स्क्वायर को इकट्ठा करके एक जगह लिख देंगे, उसके बाद हम देखेंगे वाई स्क्वायर कहाँ का है, उन सबको एक जगह लिख देंगे, फिर हम देखेंगे एक्स कहाँ का है, उन सबको एक जगह लिख देंगे, फिर फोर वाई को ढूंढेंगे, सिर्फ वाई को ढूंढेंगे, वाई कहाँ का है, उन सबको एक साथ लिख देंगे। तो अब हमारा ये स्टेप सिर्फ ढूंढने का है, यानी कि सारे एक जैसी टर्म्स को एक जगह जमा करना है। और यहाँ पर मैं ये काम करने से पहले आपको बता दूं कि आप एडिशन या सब्ट्रैक्शन दो स्टेप्स, दो मेथड से कर सकते हैं। आपकी बुक में भी दोनों मेथड्स मौजूद हैं, एक है आपका हॉरिजॉन्टल मेथड और एक है वर्टिकल मेथड। लेकिन क्योंकि अब आप बड़े हो गए हैं इसलिए अब आपको वर्टिकल मेथड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब आप बड़े हो जाते हैं तो फिर आप हॉरिजॉन्टल मेथड से ही अपना काम चलाते हैं। आ, बिल्कुल इसकी मिसाल आप ऐसे समझ लीजिए कि अगर आज आपको कहीं टू प्लस सेवन लिख कर दे रहा है कोई तो और आगे कह रहा है कि जवाब लिखो, तो अब आप इसको वर्टिकली नहीं करेंगे, ऐसे नहीं लिखेंगे आप इसको टू प्लस सेवन, और यहाँ दो लाइनें डाल दी, यहाँ सात लाइनें डाल दी। ऐसे आप नाइन नहीं लिखने वाले, आप डायरेक्ट ऐसी नाइन लिख देंगे, यानी कि आप इसको हॉरिजॉन्टली कर लेंगे। So now being a student of matric class there is no need to do it in vertical method, but if you like vertical method then no one can stop you. तो यहाँ पर हम बाहर हॉरिजॉन्टल मेथड से ही करेंगे। फोर एक्स स्क्वायर और देखते हैं कहाँ कहाँ एक्स स्क्वायर है। ये रहा x square, three x square, ये रहा x square, minus six x square. तो फाइनली सारी एक्स स्क्वायर वाली टर्म्स हम लिख चुके हैं। अब वाई स्क्वायर वाली टर्म्स की बारी है, तो यहाँ एक वाई स्क्वायर वाली टर्म थ्री वाई स्क्वायर, फिर एक वाई स्क्वायर वाली टर्म ये रही माइनस वाई स्क्वायर, और एक वाई स्क्वायर वाली टर्म ये रही माइनस टू वाई स्क्वायर। अब हम एक्स वाली टर्म्स को ढूंढने वाले हैं, तो एक तो ये है हमारे पास सिक्स एक्स माइनस में, फिर एक हमारे पास ये है टू एक्स प्लस में, और हमारे पास कहीं एक्स नहीं है। अब हम वाई वाली टर्म्स ढूंढ रहे हैं, तो एक तो वाई वाली टर्म हमारे पास ये रही फोर वाई प्लस में, एक वाई वाली टर्म हमारे पास ये रही माइनस में फोर वाई। क्या और कहीं वाई है? तो और कहीं पर भी वाई नहीं है। अब रह गए खाली नंबर्स, तो खाली नंबर्स में हमारे पास एक नंबर टू है, एक नंबर प्लस थ्री है और एक नंबर माइनस वन है। ये भी हम एज लिख देंगे minus two plus three minus one. बस अब हमें सिंपल सिंप्लीफाई करना है। एक्स स्क्वायर के साथ जो नंबर्स हैं वो क्या क्या हैं, फोर है, थ्री है और माइनस सिक्स है। आप कैलकुलेटर भी उठा सकते हैं, कैलकुलेटर पर आप लिख सकते हैं four plus three minus six plus equals to one आ जाएगा। और आप जानते हैं हम एक्स स्क्वायर के साथ वन नहीं लिखते, इसलिए हमारे पास यहाँ सिर्फ एक्स स्क्वायर आएगा। तो फाइनली इन तीनों एक्स स्क्वायर वाली टर्म्स का रिजल्ट आया वन एक्स स्क्वायर। अब हम सारी वाई स्क्वायर वाली टर्म्स का रिजल्ट लेकर आएंगे। तो यहाँ इस वाई स्क्वायर के साथ थ्री है, यहाँ इस वाई स्क्वायर के साथ माइनस वन है, यहाँ इस वाई स्क्वायर के साथ माइनस टू है। जब नंबर्स में सेम साइन होता है वो ऐड होता है, माइनस वन और माइनस टू बन जाएगा माइनस थ्री, और minus three plus three zero. Zero y square का मतलब है हमें वाई स्क्वायर वाली टर्म का जवाब लिखना ही नहीं है, क्योंकि इसका जवाब ही जीरो आ गया, ये तो ख़त्म हो गया, इसलिए फाइनल आंसर में ये प्रेजेंट ही नहीं होगा। अब हम ज़रा एक्स वाली टर्म्स का हिसाब कर लेते हैं। एक्स वाली टर्म्स में एक नंबर है माइनस सिक्स और एक नंबर है two plus two. Minus six plus two कितना होता है? माइनस फोर होता है, क्योंकि आप जानते हैं आप सिक्स में से टू को माइनस करेंगे फोर आएगा, और साइन हमेशा बड़े नंबर का लगाते हैं आप एडिशन सब्ट्रैक्शन में। तो इस एक्स वाली टर्म्स का रिजल्ट बना माइनस फोर एक्स। और अगर आपको कहीं कंफ्यूजन हो अगेन आप कैलकुलेटर पर भी इसको चेक कर सकते हैं। आप लिखेंगे माइनस सिक्स, फिर कैलकुलेटर पर लिखेंगे प्लस टू, फिर लिखेंगे प्लस इक्वल्स टू, तो आपके पास आएगा माइनस फोर। तो ये आ गया माइनस फोर एक्स।
अब y वाली टर्म्स का हिसाब कर लेते हैं। तो y वाली टर्म्स में plus four y minus four y, यानी कि इधर नंबर फोर है, इधर नंबर फोर है, फोर माइनस फोर ज़ीरो होता है। ये इसका रिजल्ट भी ज़ीरो आ गया, इट मीन्स कि इसे भी फाइनल आंसर में लिखने की ज़रूरत नहीं है। और अब बारी आएगी नंबर्स की। तो नंबर्स में पहले तो सेम साइन वाले नंबर्स को ऐड कर लीजिए। यहाँ टू माइनस में, यहाँ वन माइनस में, माइनस टू माइनस वन बन गया minus three, minus three plus three, फिर ये भी हो गया ज़ीरो। इट मीन्स कि ये भी फाइनल आंसर में नहीं आएगी। तो इतनी लंबी चौड़ी टर्म्स को सिंप्लीफिकेशन करने के बाद हमारे पास सिर्फ जवाब आया ये, यानी कि x square minus four x. तो होपफुली आपको ये ऐड करना अच्छे से समझ आया होगा। अब आ जाइए सेकंड पार्ट पे, यहाँ पे हमें सब्ट्रैक्ट करना है। छोटा सा फर्क होता है ऐड और सब्ट्रैक्ट करने में कि सब्ट्रैक्शन में हम जिस भी एक्सप्रेशन को सब्ट्रैक्ट करते हैं उस एक्सप्रेशन में मौजूद तमाम टर्म्स का साइन हम तब्दील कर देते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हो कह रहे हैं subtract this expression from this, मतलब हमें इस फाइव ए बी क्यूब वाली एक्सप्रेशन में से इस ए फोर वाली एक्सप्रेशन को माइनस करना है, इसमें से इसको माइनस करना है। फ्रॉम का मतलब है फ्रॉम दिस, यानी कि इसमें से इसे माइनस करना है। तो आप ये बात अच्छी तरह से जानते हैं कि जिसमें से माइनस करते हैं उसे पहले लिखते हैं और जिसको माइनस करते हैं उसे बाद में लिखते हैं। यही वजह है कि ये जो फ्रॉम के बाद लिखा हुआ है कि इसमें से माइनस करो, ये अब हम फाइनली सवाल सॉल्व करते वक्त शुरू में लिखेंगे। तो सेकंड पार्ट में सबसे पहले आएगा फाइव ए बी क्यूब, फिर प्लस सिक्स बी फोर, फिर माइनस ए फोर, फिर plus seven A, A cube B, फिर minus eight A square B square और फिर प्लस सेवन। अब हम माइनस साइन लगाएंगे क्योंकि सब्ट्रैक्ट करने का मतलब होता है माइनस करो। हमें माइनस करना था इस एक्सप्रेशन को, तो याद रखिएगा जिस भी वैल्यू को हम माइनस करते हैं उसे अब हम ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे और फिर अगले स्टेप में माइनस साइन से तमाम टर्म्स को मल्टीप्लाई करवा के उनका साइन तब्दील करेंगे। तो यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर आएगा A to the power four minus seven A cube B plus six A square B square, यहाँ जगह कम है तो मैं इसको नीचे कंटिन्यू कर रहा हूँ, plus five A B cube plus six B four. तो अब हम अगले स्टेप में माइनस साइन से इन तमाम टर्म्स को मल्टीप्लाई करवा के लिखेंगे। तो यहाँ पर फिलहाल five A B cube as it is plus six B to the power four as, as it is, negative sign के बाद A to the power four as it is plus seven A cube B as it is minus eight A square B square as it is plus seven as it is. अब माइनस साइन से मैंने मल्टीप्लाई करवाते हैं, minus plus minus A four minus minus plus seven A cube B minus plus minus six a square b square minus plus minus five a b cube और फिर minus plus minus six b to the power four. तो ये हमारे पास क्वेश्चन था और क्वेश्चन में हमने इसमें से इस पूरी एक्सप्रेशन को माइनस करना था। ये एक्सप्रेशन हमने पहले लिखी, माइनस साइन के बाद फिर हमने ये एक्सप्रेशन लिखी और फिर माइनस साइन से इस पूरी एक्सप्रेशन को मल्टीप्लाई भी करवा दिया। अब फिर वही बात, हमें सेम टर्म्स को एक साथ लिखना है, यानी कि हमें देखना है कि कहाँ कहाँ ए बी क्यूब है। तो एक तो इधर ए बी क्यूब है और एक इधर ए बी क्यूब है, तो फाइव ए बी क्यूब या प्लस में या five a b cube minus में। तो अब हम इसको डायरेक्ट कर लेते हैं क्योंकि आप यहाँ पर समझ चुके हैं कि तरतीब से कैसे लगाना होता है। आप इसको तरतीब से लगा कर ही करेंगे, मैं यहाँ पर डायरेक्ट ढूंढ कर जवाब दे रहा हूँ। तो फाइव ए बी क्यूब से minus five a b cube cancel. अब हम ढूंढेंगे b to the power four वाली टर्म कहाँ कहाँ है। तो एक b to the power four वाली टर्म ये रही, एक b to the power four वाली टर्म ये रही। इस b to the power four वाली टर्म के साथ प्लस सिक्स है, वहाँ माइनस सिक्स है, ये भी कैंसिल हो जाएगा। Plus six b to the power four से minus six b to the power four cancel. अब a to the power four की बारी आ गई। A to the power four यहाँ माइनस में है, यहाँ पर भी a to the power four minus में, तो अब ये कैंसिल नहीं होगा क्योंकि माइनस वन और माइनस वन ये बनता है माइनस टू, तो finally minus two a to the power four. अब हम ढूंढेंगे ए क्यूब बी कहाँ कहाँ है, तो एक ए क्यूब बी इधर है और एक ए क्यूब बी इधर है। इधर भी ए क्यूब बी के साथ प्लस सेवन है, इधर भी ए क्यूब बी के साथ प्लस सेवन है। Plus seven plus seven makes plus fourteen, तो ए क्यूब बी का फाइनल रिजल्ट बना प्लस फोर्टीन। उसके बाद फिर ए स्क्वायर बी स्क्वायर वाली टर्म्स की बारी आ गई। इधर ए स्क्वायर बी स्क्वायर के साथ एट है और कहाँ ए स्क्वायर बी स्क्वायर ये रहा, इधर ए स्क्वायर बी स्क्वायर के साथ माइनस सिक्स है और इधर माइनस एट है। एट भी माइनस में, सिक्स भी माइनस में, और जब भी नंबर्स में साइन सेम होता है वो हमेशा ऐड होते हैं, चाहे दोनों में प्लस हो या चाहे दोनों में माइनस हो। प्लस होगा तो जवाब प्लस में आएगा, माइनस होगा तो जवाब माइनस में आएगा। तो माइनस एट और माइनस सिक्स मिलकर बनेंगे माइनस फोर्टीन, यानी कि ए स्क्वायर बी स्क्वायर का रिजल्ट आता है माइनस फोर्टीन। तो हम यहाँ लिख देंगे minus fourteen a square b square. अब बारी आ गई है नंबर्स की, तो नंबर्स में एक है हमारे पास प्लस सेवन और मजीद कहीं और कोई नंबर नहीं दिखाई दे रहा, यही वजह है कि आगे प्लस सेवन एज इट आ जाएगा। तो उम्मीद है आपको इस सब्ट्रैक्ट करना भी अच्छे से समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर वन में भी मैंने आपको सेकंड पार्ट करवाया है एडिशन के सवाल में। क्वेश्चन नंबर टू जो कि सब्ट्रैक्शन का सवाल है, इसमें भी मैंने आपको सेकंड पार्ट करवाया है। क्वेश्चन नंबर वन में भी आपने वन और थर्ड पार्ट खुद अपने रजिस्टर में करना है। क्वेश्चन नंबर टू में भी आपने वन और थर्ड पार्ट खुद अपने रजिस्टर में करना है। और साथ ही साथ क्वेश्चन नंबर थ्री बहुत आसान है, just like same as question number one है।
Same as question number one. Question number three भी आपका होमवर्क है। क्वेश्चन नंबर थ्री में कह रहे हैं P plus Q plus R मालूम करो। तो एक इस तरह की पूरी एक्सप्रेशन को उन्होंने P का नाम दे दिया, इस तरह के एक्सप्रेशन को Q का नाम दे दिया, इस तरह के एक्सप्रेशन को R का नाम दे दिया। तो P की जगह आपने P की वैल्यू पुट की, R की जगह आपने R की वैल्यू पुट की, Q की जगह आपने Q की वैल्यू पुट की और ऐड कर लिया बिल्कुल ऐसे ही। तो ये तीनों सवालात आपने अपने रजिस्टर्स में कंप्लीट करने हैं। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।